नमस्कार साथियों, तो आज है फिफ्थ जुलाई 2024। बाजार आज 90% टाइम नेगेटिव में रहने के बावजूद भी 90% टाइम 24,300 के नीचे रहने के बावजूद भी क्लोजिंग दिया 24,300 के ऊपर आके 24,323 पॉइंट पे लगभग फ्लैट में, मतलब क्लोजिंग के समय कोई बहुत बड़ा तेजी ना गिरावट हमें देखने को मिला। और इस बारे में कल रात की जो साढ़े दस की वीडियो में हम लोग थोड़ा सा चर्चा भी किए थे कि पॉसिबिलिटी है कि आज बाजार थोड़ा सा कमज़ोर हो सकता है, थोड़ा सा वीक हमें दिखाई दे सकता है। इवन वीडियो की थंबनेल पे भी मैं क्लियरली मेंशन कर दिया था कि आप थोड़ा सा सावधान हो जाए। तो दोस्तों वीडियो में हम आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट सब्सक्राइब करके रख दीजिए और साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिए। ओके, तो देखिए निफ्टी फिफ्टी भी आज ओपन हुआ था काफ़ी नीचे, मतलब एकदम से गैप डाउन जिसे आप बोल सकते हो 24,213 पॉइंट पे, जो कि एक्सपेक्टेड था मेरे तरफ से। और उसके बाद देखिए सीधा लो भी टच किया 24,168 पॉइंट पे। बीच में लग रहा था कि शायद रिकवर कर जाएगा, बट रिकवर नहीं किया। रिकवर हुआ दोस्तों तीन बजे के बाद, तीन बजे तक आप देख सकते हो 24,219 पॉइंट पे ट्रेड करा था। उसके बाद एक्चुअली कुछ ऐसा हो गया निफ्टी फिफ्टी में सीधा गेनिंग हुआ और सीधा सीधा 24,300 के ऊपर आके क्लोजिंग दिया। बट पॉसिबिलिटी है कि अगर आपके पोर्टफोलियो में पीएसयू सेक्टर, खास करके मैं बोलूँगा पावर सेक्टर, खास करके रेलवे सेक्टर, खास करके डिफेंस सेक्टर, ये तीनों सेक्टर की शेयर है तो आज शुरू से लेके क्लोजिंग तक आपके पोर्टफोलियो गेनिंग में ही था, यानी पॉजिटिव में था, ग्रीन में था और पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। तो दोस्तों क्या आपकी पोर्टफोलियो का स्टेटस है, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। तो देखिए इसके पीछे मेन रीज़न यही है कि आज की डेट पे रेलवे सेक्टर जो सडनली स्पाइक किया, जो कि मैं आपको लास्ट डे भी थोड़ा सा इन्फॉर्म किया था कि देखिए बहुत दिन हो चुका है कि रेलवे सेक्टर में कोई बहुत बड़ा रैली देखने को नहीं मिला, तो स्पाइक कभी भी कर सकता है, आज भी कर सकता है, नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक में भी कर सकता है, बट बजट के पहले एक प्री रैली होना चाहिए और ऐसा आज हमें देखने को मिल गया। फिलहाल बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी को, तो निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो कमजोरी देखने को मिला उसका मेन रीज़न या प्राइमरी रीज़न आप बोल सकते हो बैंक निफ्टी था। बैंक निफ्टी शुरुआत आज दिया था एकदम से गैप डाउन, जैसे कि आप देख सकते हो 52,500 के ऊपर। उसके बाद ये सारे क्रूशियल लेवल को ब्रेक करते हुए 300 तक पहुंच गया और क्लोजिंग दिया फिर भी नेगेटिव में, मतलब जहां पे निफ्टी फिफ्टी में फ्लैट क्लोजिंग हुआ बट बैंक निफ्टी में आज काफ़ी नीचे आके क्लोजिंग दिया। और इसके भी पीछे अगर हम देखा जाए रीज़न जो है एच डी एफ सी बैंक। दोस्तों आप अगर कल रात की साढ़े दस की वीडियो देखा, वहाँ पे मैं आपको क्लियरली मेंशन कर दिया था नंबर वन पॉइंट क्या आप देखने के लिए डॉ जोन्स की फ्यूचर, नैस्डैक की फ्यूचर। दूसरा पॉइंट क्या कहा था कि एच डी एफ सी बैंक की जो शेयर है इसको वो नजर रखिए। लास्ट डे यानी चार तारीख में हमने देखा था H D F C bank की शेयर ढाई परसेंट गिरा था, तो आज कुछ ऐसे कारण के बस जो कि शेयर है साढ़े चार परसेंट गिरा। तो क्यों ऐसे गिरा इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे, फिलहाल आप देखते जाइए बाकी सेक्टर की क्या हाल है। एफएमसी सेक्टर की बात करें एक परसेंट पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, वेरी गुड। बाकी बैंक निफ्टी तो गिरा। IT sector में कोई बहुत बड़ा रैली नहीं था बिकॉज कल रात को हमने देखा था यूएस मार्केट क्लोज था कंप्लीटली, वहाँ पे आई थिंक कि शायद इंडिपेंडेंस डे ऐसा कुछ है। ओके, तो ऑटो सेक्टर में आज थोड़ा सा मूवमेंट हुआ पॉजिटिवली, बट कोई बहुत बड़ा तेज़ी नहीं था। बाकी देखिए micro cap, mid cap, small cap, mid cap में आज ज़्यादातर पॉजिटिव में क्लोजिंग हुआ, ठीक है। तो मतलब ओवरऑल बात करें आज बेसिकली जो बैंकिंग सेक्टर या फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर को छोड़ के बाकी सेक्टर वाइज मार्केट का सेंटिमेंट काफ़ी हद तक पॉजिटिव में था। अब चलिए कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहला न्यूज़ बजट से रिलेटेड। बजट में push Indian stock market even higher, predict new survey. जो जैसे कि आपको मैं लास्ट कुछ दिनों में बार बार बोलता गया कि देखिए बजट के पहले एक प्री रैली आना जरूरत है, और यहाँ पे तो देखिए सीधा सीधा बात हो रहा है छब्बीस हज़ार पॉइंट निफ्टी फिफ्टी का। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि इस साल खत्म होने से पहले यानी 2024 नेक्स्ट ऑलमोस्ट छः महीना बाकी है कंप्लीटली अगर हम बात करें तो छः महीने के अंदर क्या निफ्टी फिफ्टी छब्बीस हज़ार पॉइंट तक पहुंच सकता है आपके अकॉर्डिंग, या इससे ज़्यादा पहुंच जाएगा या इसके नीचे रहेगा? जो भी आपको लगता है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। ओके, दूसरा देखिए जो वेरी इंपॉर्टेंट रीज़न था, आज बाजार थोड़ा सा नीचे की तरफ मूव किया। मेरे बात को आप ध्यान से समझिए। कल रात में ये न्यूज़ भी आपके साथ में शेयर किया था कि सीजीआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी चंद्रचूड़ साहब ने सेबी और सेट को दोस्तों एक एडवाइस दिया कि मार्केट को वो थोड़ा सा नज़र रखिए, ध्यान से रखिए, बिकॉज देखिए मार्केट बढ़ रहा है तो वेरी गुड, अच्छी बात है सर, हर किसी के लिए अच्छी बात है, बट उसके साथ साथ अंदर ही अंदर कोई बहुत बड़ा घोटाला ना हो जाए। बेसिकली इन्होंने यही एडवाइस दिया था सेट और आपके सेबी को, ठीक है। तो आज हमने देखा जिसके कारण थोड़ा सा मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। और दूसरी बात ये भी है, अगर आप ध्यान से देखेंगे मार्केट में लगातार रैली देखने को मिला, तो रैली के बाद तो ऑब्वियसली बात है कि थोड़ा सा करेक्शन पॉसिबिलिटी है और वैसे ही हुआ। तो बेसिकली आज जो शुरुआत में मतलब ऑलमोस्ट आप देख सकते हो कि 90% टाइम मार्केट नेगेटिव में था, इसके पीछे जो मेन एंड प्राइमरी रीज़न एक तो हो गया एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला, तो और दूसरा जो रीज़न था यहाँ पे जो सीजीआई चंद्रचूड़ साहब की तरफ से स्टेटमेंट दिया था आपके सेबी और सेट के ऊपर, उसके वजह से, ठीक है। तो क्लियर हो चुका है कि क्यों आज बाजार ऑलमोस्ट 90% टाइम नेगेटिव में था। ओके, अब बात करेंगे देखिए ग्लोबल मार्केट में क्या हालचाल चल रहा है फिलहाल। कल तो देखिए कल रात को यानी चार तारीख को यूएस की इंडिपेंडेंस डे की वजह से यूएस मार्केट कंप्लीटली क्लोज था, फिलहाल आज रात में ओपन होगा। बट सुबह से बात करें डाउ जोन्स की जो फ्यूचर है उसका पोजीशन काफ़ी ठीक ठाक चल रहा था। इमीडिएट अगर हम बात करें थोड़ा सा नेगेटिव में गया, जैसे कि आप देख सकते हो अभी वहाँ पे मतलब यूएस के अंदर समय हुआ है सुबह के छः बज के तैंतालीस मिनट, लगभग वही पौने तीन घंटे के बाद बाजार ओपन होगा वहाँ पे मतलब यूएस मार्केट में। तो इससे रिलेटेड अपडेट मैं आपको दे दूंगा रात की साढ़े दस वाली वीडियो में। बाकी नैस्डैक फ्यूचर की बात करें पोजीशन थोड़ा सा पॉजिटिव में चल रहा है zero point one zero one two zero nine percent का आसपास, ठीक है। तो आई थिंक कि सब कुछ अगर ठीक ठाक रहा पॉजिटिव में आज ओपन हो सकता है यूएस मार्केट, ठीक है। ओके, तो देखिए मार्केट से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स था मैं आपके साथ शेयर कर लिया। अब बात करेंगे कुछ इंडिविजुअल कंपनी की शेयर्स के बारे में, पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। ओके, तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट शेयर है मार्केट के लिए, ना केवल बैंक निफ्टी के लिए, H D F C bank. H D F C bank की वेटेज निफ्टी फिफ्टी में इंडिविजुअली सबसे ज़्यादा है और इसका ही एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें आज पूरा मार्केट में नब्बे प्रतिशत टाइम देखने को मिला। साढ़े चार परसेंट नीचे गिरा। अब क्यों गिरा इतना बड़ा गिरावट तो देखिए अक्सर देखने को नहीं मिलता। अगर थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग होता भी है तो एक आध परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट मैक्स। साढ़े चार percent H D F C bank की शेयर गिरना मतलब बहुत बड़ी वैल्यूएशन यहाँ पे कम हो जाना। तो इसके पीछे भी रीज़न है जो कि आगे हम चर्चा करेंगे।
अब यहाँ पे जो स्पाइक आपको देखने को मिल रहा है ना, एक और बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो अंत की समय ध्यान से देखिए, ये जो स्पाइक देखने को मिला वो स्पाइक हुआ दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री की वजह से। क्योंकि अगर आप देखेंगे रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर सुबह से फ्लैट ही चल रहा था, कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था, थोड़ा सा पॉजिटिव में। उसके बाद देखिए सडनली रिलायंस की शेयर में स्पाइक हुआ और सीधा सीधा मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। ये देखिए रिलायंस की शेयर आज अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया एवं उसी लेवल पे क्लोजिंग भी दिया। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मतलब एक तरफ जहाँ पे आप ध्यान से देखिए, मतलब एक बहुत बड़ा ड्रामा हो रहा था, H D F C bank की शेयर नीचे की तरफ दबा रहा था मार्केट को, वही अगर हम बात करें रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर ऊपर की तरफ पुश कर रहा था। मतलब समझ रहे हो ना मेरे बात, यहाँ पे दोनों तरफ से पुश हो रहा था, रिलायंस की तरफ ऊपर और H D F C bank की तरफ नीचे। अब क्योंकि दोनों का ही वेटेज बहुत ज़्यादा है, ह्यूमंगस वेटेज लेके रखा है, ठीक है। आईसीआईसीआई बैंक की बात करें, ये भाई साहब आज एकदम फ्लैट में क्लोजिंग दे दिया, तो इसका कोई बहुत बड़ा भूमिका नहीं था। बाकी IT stock की बात करें, थोड़ा सा मिक्स रिएक्शन देखने को मिला, जहाँ पे Infosys देखिए पॉजिटिव में था बट नेगेटिव में क्लोजिंग दिया, टीसीएस भी नेगेटिव में क्लोजिंग दिया और दूसरी ओर में विप्रो आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। ओके, तो दोस्तों अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर जिसमें आज रिमार्केबल मूवमेंट देखने को मिला। और जो बात मैं आप लोगों की इसके पहले मल्टीपल टाइम समझाया था कि देखिए पेशेंस रखे, पेशेंस रखे। रेलवे सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसमें तेज़ी जब होता है दोस्तों सारे सेक्टर को आप भूल जाएंगे। एक एक दिन में पंद्रह परसेंट बीस परसेंट मूव देना कोई बहुत बड़ी बात नहीं। ये बात मैं आपको इसके पहले इतने बार समझा चुका हूँ, आप अगर इस चैनल को फॉलो करते हो आपको बहुत अच्छे से याद होगा। इवन कल रात वाली वीडियो में मैं आपके साथ शेयर किया था, ठीक है। तो आरवीएनएल को वो वीडियो जरूर आएगा। फिलहाल आप देख सकते हो आज आरवीएनएल की शेयर ना केवल अपना ऑल टाइम हाई टच किया बल्कि साढ़े सत्रह परसेंट मूव किया, साढ़े सत्रह परसेंट। और आज की रेट में सिर्फ आरवीएनएल ही नहीं, अगर आप देखेंगे आज इरकॉन की शेयर भी मूव दिया, आईआरएफसी के अंदर भी ब्रेकआउट हुआ सीधा साढ़े पाँच पाँच परसेंट। अब तैयार हो जाइए, आईआरएफसी बहुत जल्द 200 क्रॉस करेगा। जिन लोगों को लगता था कि भाई साहब ये तो बेकार शेयर है, इसमें अब और कुछ ऊर्जा बचा नहीं है चलने के लिए, देख लीजिए आपके सामने है। मैं आप लोगों की इस वजह से बार बार बोलता हूँ, ये जो फॉर्मूला है ना मेरा, मैं आप लोगों को बोलता हूँ, क्यों बोलता हूँ कि देखिए पेपर पेन में लिख के दीवार पे चिपका के रखिए, बहुत फायदेमंद है, बहुत काम आएगा। P is equal to P is equal to P. But problem है कि लोग अभी भी समझ नहीं रहे, क्योंकि ऐसे बहुत सारे सेक्टर्स एंड शेयर है जिसमें आज कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं चल रहा है, बट आगे होगा। जैसे कि IREDA को आप देख लीजिए, आज भी मूवमेंट दे दिया है ना, ऑल टाइम हाई पे क्लोजिंग दिया। एनएचपीसी ये देखिए आपके सामने है, लोग आज इसको इग्नोर कर रहे हैं। जब जिस दिन चलेगा ना सत्रह परसेंट बीस परसेंट, तब लोग इसके पीछे भागेगा कि भाई साहब कब खरीदे कब खरीदे। तब देखिए हाथ से जब एक बार मौका निकल जाएगा तब रोने धोने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। बाकी बात करें डिफेंस सेक्टर में भी आज एक डिसेंट टाइप की मूवमेंट था, चाहे हम एचएल की बात करें आज अपना ऑल टाइम हाई को टच किया, उसी लेवल पे क्लोजिंग दिया। मझगांव डॉक भी आज कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था बट स्टिल थोड़ा पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। इवन अगर आप देखेंगे जो बाकी गार्डन रीच हो गया, कोचिन शिपयार्ड हो गया, यहाँ पे भी पॉजिटिव मूवमेंट था। येस बैंक के अंदर आज बहुत दिनों बाद ग्यारह परसेंट के मूवमेंट था, इसके पीछे भी रीजन है जो कि आगे हम चर्चा करेंगे। डिफेंस सेक्टर की एक और प्राइवेट कंपनी डेटा पैटर्न्स के अंदर भी एक बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। फिलहाल दोस्तों जितना भी न्यूज़ था, अपडेट था आपके साथ में शेयर कर लिया। फिर भी कोई डाउट से आपका कोई शेयर्स के बारे में पूछना है, कोई टॉपिक के बारे में पूछना है, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।